Hello friends, welcome to CS centre. Mapping की क्लास में हम डिस्कस कर रहे हैं कि अभी कुछ ही दिन पहले चाइना ने अपना एक न्यू मैप इशू किया है। उसमें से जो मैप इशू किया उसमें कुछ डिस्प्यूटेड एरिया जो कि न्यूज में रही हैं, स्पेशली इंडिया के भी बारे में बात किया था और जो आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं south china sea के बारे में। जब उसने मैप अपना इशू किया, चाइना का एक नया मैप, तो उसने इंडिया की कुछ टेरिटरी को चाइना का पार्ट बताया। दूसरी तरफ इंडिया का तो किया ही किया, उसके बाद जो south china sea से कंट्री लगती है, देश लगता है, उनके साथ भी जो है कि उसने व्यवहार इस तरह से किया को ये चाइना का पार्ट है। और जब ये पब्लिक आई, न्यूज में आया, तो और भी कंट्री जो कि रिएक्ट कर रही है और उसी के साथ साथ इंडिया भी उससे पहले रिएक्ट कर चुका था कि ये इस तरह की जो कि कोई मतलब हवा हवाई बात ना किया जाए, रियलिटी को एक्सेप्ट किया जाए। इंडिया का जो ईस्टर्न, वेस्टर्न और मिडल सेंट्रल पार्ट है, जो इंटरनेशनल बॉर्डर लगता है चाइना के साथ, वहां पे उसने जो मैप इशू किया था, जैसे LAC, line of actual control, जो लद्दाख वाली यूनियन टेरिटरी है, मिडल सेंटर वाली एरिया हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इसके बारे में डिस्कस किया था। फिर इसके बाद आपका जब मैकमोहन लाइन अरुणाचल प्रदेश से टच करती है, उसके कॉन्टेक्स्ट में बात किया था। लेकिन आज जो हम यहाँ पे बात करेंगे, आज बात करेंगे हम south china sea के बारे में। क्या क्या बात करेंगे? सबसे पहले south china sea का लोकेशन कहाँ पे है, कौन कौन सी कंट्री से इसका इंटरनेशनल बॉर्डर लगता है और ये क्यों इंपॉर्टेंट है और वर्ल्ड के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में किस तरह से ये अपना रोल प्ले करता है। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे आप, यहाँ पे अटलांटिक ओशन दिया गया है, ये पूरा आपका अटलांटिक ओशन है, ओके। फिर उसके बाद पैसिफिक ओशन इस साइड भी और इस साइड भी आ रहा है, एक ही है पूरा, ऐसे अगर ग्लोब पे बनाए तो। और तीसरा जो कि यहाँ पे इंडियन ओशन है और यहाँ साउदर्न ओशन है और आर्कटिक ओशन है। तो यहाँ पे जब हम डिस्कस करते हैं तो ये भी डिस्कस करते हैं, एक सेकेंड हम इसको इरेज कर लेते हैं, ओके। यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं कि ये जो कि आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट है और south china sea एशिया का पार्ट है, तो हमें एशिया का लोकेशन भी पता होना चाहिए कहाँ पे लोकेशन है। अब ये जो मैं मार्क कर रहा हूँ ये आपका एशिया का लोकेशन है, ठीक है, ये एशिया का पूरा लोकेशन है। एशिया आपको सभी को पता है कि सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है इन एरिया वाइज, पॉपुलेशन से भी बड़ा है क्योंकि वर्ल्ड की जो टॉप टू पॉपुलेटेड कंट्री है, एकदम जनसंख्या वाली, सबसे बड़ी जो जनसंख्या वाली देश है वो चाइना और इंडिया है, ठीक है। ये हो गया आपका एशिया कॉन्टिनेंट और हम एशिया में ही रहेंगे। एशिया हो गया, फिर इसकी एशिया के बारे में ही डिस्कस करेंगे क्योंकि South China Sea Asia continent Pacific Ocean में पड़ता है।
और यहाँ पे तीसरा कॉन्टिनेंट साउथ अमेरिका है यहाँ पे, इसके बारे में। फिर इसके बाद नॉर्थ अमेरिका जो है ये यहाँ पे हमने मार्क कर लिया। इसके बाद आपका यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है। तो हम इसको जनरली मार्क करते हैं, हम कहते हैं कि फोर ए, फोर ए का मतलब हो गया Asia, Australia, Australia, Africa, Africa, Antarctica, टिका कॉन्टिनेंट हो गया, चार हो गया। और इसके बाद आप नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और यूरोप कहते हैं, North and South America and Europe, Europe, Europe का ये पार्ट है पूरा। एशिया और यूरोप को अगर मिला दिया जाता है तो हम उसको यूरेशिया के नाम से प्रोनाउंसिएशन करते हैं, ठीक है। इसके बाद अब हम चलेंगे अपने क्वेश्चंस पे आएंगे कि क्या है इंपॉर्टेंट हमारे लिए और क्या न्यूज में है, उसको लेकर के हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। हमने कहा कि चाइना ने अपना जो कि मैप इशू किया है और उसने ये क्लेम किया है कि south china sea जो कि पूरी तरह से चाइना का पार्ट है। यहाँ पे आप देखेंगे ये इंडिया है, ठीक है, ये इंडिया का मैं मैप मैप बना रहा हूँ आप लोगों के साथ। और इंडिया से ही इंटरनेशनल बॉर्डर लगता है चाइना का। आप यहाँ पे देख सकते हो ये चाइना का है, चाइना का इंटरनेशनल बॉर्डर आप बता सकते हो कि नॉर्थ कोरिया, फिर उसके बाद इंडिया से लगता है, मंगोलिया से लगता है, कजाकिस्तान से लगता है और सेंट्रल एशिया के पूरा कंट्री से लगभग लगता है, तीन तीन कंट्री से। फिर उसके बाद South East Asia country Myanmar से लगता है, फिर उसके बाद वियतनाम से लगता है, लाओस से लगता है। अब हम आते हैं अपने सवाल पे, मुद्दे पे। ये वाला जो लोकेशन आप देख रहे हो, ये वाला जो लोकेशन है इसको हम कहते हैं south china sea, और South China Sea Pacific Ocean का पार्ट है। पैसिफिक ओशन का मतलब west, west Pacific, Pacific Ocean, ocean का पार्ट पड़ता है कौन? South China Sea. South China Sea छोटा सा एरिया है, हम इसके बारे में यहाँ पे फिर से डिस्कस करें। देखिए जो मैप मैंने वहाँ पे आपको दिखाया था वही मैप यहाँ पे भी दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए ये south china sea आपके बारे में यहाँ पे देखिए मैं इंडिकेट कर रहे हैं, और इसकी एरिया के लेने की कोशिश करें आप तो यहाँ से लेकर के पूरा आ जाता है, ठीक है, फिर आ जाता है ये पूरा है, पूरा एरिया है। अगर यहाँ पे आप देखने की कोशिश करें कि कौन-कौन से कंट्री जो कि इससे इंटरनेशनल बॉर्डर लगती है, तो सबसे पहले खुद चाइना आ जाता है यहाँ पे, ठीक है, फिर वियतनाम आ रहा है यहाँ पे, मलेशिया आ रहा है, इंडोनेशिया आ जा रहा है, ब्रुनेई आ रहा है, फिलीपींस आ रहा है, ताइवान आ जा रहा है, ठीक है। ये पांच छह कंट्री हैं जो कि इससे जो कि टच करते हैं। अब इशू क्या है, कुछ आइलैंड है उस पर हर कंट्री अपना क्लेम करती है कि भाई ये हमारा पार्ट है, ये हमारा पार्ट है, तो इस वजह से ले करके डिस्प्यूट हो जाता है। अगर आप जनरली देखें यहाँ पे, मैं यहाँ इसको इरेज करता हूँ, इरेज करने के बाद एक सेकेंड।
ओके, ठीक है। अभी फिर से मैं मार्क करूंगा कौन सी कंट्री कौन सी एरिया में इसका जो कि लोकेशन मार्क करता है south china sea से। सबसे पहले हम चाइना को ही लेंगे, चाइना का लोकेशन से कहाँ से मार्क करते हैं, यहाँ पे चाइना है तो ये किस पार्ट में पड़ जाएगा, हम ऐसे करते हैं ना, डायरेक्शन बना देते हैं। यहाँ पे हमेशा नॉर्थ होता है, साउथ होता है डाउन साइड, और ईस्ट होता है राइट साइड, और वेस्ट होता है। चाइना आपका नॉर्थ एरिया में पड़ जाता है, वियतनाम आपका वेस्ट में पड़ जाता है, फिलीपाइंस आपका ईस्ट में पड़ जाता है। अगर मलेशिया ब्रुनेई को ले लीजिए तो आपका बोल सकते हो साउथ, साउथ ईस्ट में पड़ जाता है थोड़ा सा। और अगर आए तो आपका साउथ वेस्ट में जो कि मलेशिया पड़ जाता है, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। इसके बाद अगर और आप यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश करें, एक सेकेंड, मैंने उसको भी इरेज कर दिया जो ज़रूरी था हमारे लिए, कोई नहीं, फिर से बना लेते हैं, एक सेकेंड तो का, का, का तो काम है। फिर ये है, ठीक है, यहाँ पे नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, यहाँ पे ईस्ट हो गया और ये वेस्ट हो गया। हमने अभी Vietnam, China, Philippines, Taiwan, Brunei, Malaysia, Indonesia के बारे में डिस्कस कर लिया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका इंडियन ओशन है, इंडियन ओशन है और ये आपका स-, south china sea है। अब इसको एक मलक्का स्ट्रेट है ये जो कि कनेक्ट कर रही है, ठीक है, इंडियन ओशन और जो है कि south china sea को कनेक्ट करने वाली कौन सी, मलक्का स्ट्रेट है। इसके बाद आपके जो कि अगर और ऊपर आवे तो यहाँ पे थाईलैंड, गल्फ ऑफ थाईलैंड यहाँ पे पड़ जाता है। इसके बाद जो south china sea है, जो south china sea है ये आपका पैसिफिक ओशन का ही जो है कि ये पार्ट पड़ जाता है। देखिए हमने कई बार डिस्कस किया था डिफरेंसेस, डिफरेंसेस क्या क्या है बीच में, ओशियन, ओशियन और सी। यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं south china sea, लेकिन पैसिफिक के कॉन्टेक्स्ट में हम यूज क्या कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए ओशियन, ठीक है, तो ये सी और ओशन के बीच में डिफरेंसेस क्या है। सी देखिए ये इतना बड़ा मान लीजिए ओशन है, मान लीजिए ये आपका पैसिफिक ओशन है और इसके बीच में कुछ छोटे-छोटे वाटर बॉडी पड़ जाती हैं, ठीक है, कुछ लैंड एरिया से, तो इसको हम सी के नाम से जानते हैं। किस नाम से? ऐसे सी के नाम से जानते हैं। कहीं मतलब अब बोल सकते हैं एक ओशन के अंतर्गत अंदर जो है कि, अ, मतलब ओशन के अंतर्गत कुछ छोटे-छोटे कई जो कि सी आ सकते हैं। महासागर और सागर वर्ड से हिंदी प्रोनाउंसिएशन यही है, सागर और महासागर। अब इसके बाद अगर हम और आगे चल कर के देखें कि इसमें क्या हमारे कॉन्टेक्स्ट में है, कॉन्टेक्स्ट में हमने कहा कि मलक्का स्ट्रेट जो है, मलक्का स्ट्रेट क्या करता है, इंडियन, एक सेकेंड।
इंडियन ओशन को और जो है कि south china sea को कनेक्ट करता है। फिर उसके बाद इसी के थोड़ा सा हम अगर ईस्ट में आए तो सुलो सी मिलता है और थोड़ा सा साउथ ईस्ट में आए सेलेबास सी मिलता है, सेलेबास सी से और साउथ में आए तो जावा सी मिलता है। जावा सी और सेलेबास सी को जो कनेक्ट करता है वो क्या मकासार स्ट्रेट है। क्या है? मकासार स्ट्रेट। जिस तरह से मलक्का स्ट्रेट इंडियन ओशन और जो है कि south china sea को कनेक्ट करता है, उसी तरह जो है कि मकारस जो कि स्ट्रेट है सेलेब सेलेबस सी और जो कि जावा सी को कनेक्ट करता है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट देखें कि देख सकते हो आप कौन कौन सी कंट्री है, कैसे है। यहाँ पे वियतनाम हो गया, चाइना हो गया, ताइवान हो गया। हालांकि ताइवान भी ये पार्ट ऑफ द चाइना है, ठीक है, लेकिन कुछ ये अलग तरीके से रूल करता है। चाइना की पॉलिसी को ये कंप्लीटली डिस्कार्ड करता है, कहता है कि जो चाइना की पॉलिटिकल सिस्टम, इकोनॉमिक सिस्टम है, हम इसके कभी भी कहीं भी जो कि इसका सपोर्ट नहीं करते हैं। फिर उसके बाद फिलीपाइंस आप ये एरिया देख सकते हो, फिर ये मलेशिया देख सकते हैं आप, यहाँ पे वियतनाम है हमने देख लिया। इसके बाद और अगर देखना चाहें तो हांगकांग जो पड़ जाता है यहाँ पे, मक <clears throat> मकाऊ जो पड़ जाता है, यहाँ पे मैं इरेज कर रहा हूँ, ये south china sea का ही पार्ट पड़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको लिए बेटर है कि आपको लोकेशन पूछा जा सकता है। जैसे मान लीजिए हांगकांग हो गया, मकाऊ हो गया, यहाँ पे है, ये जो कि आपका चाइना के ही पार्ट में पड़ते हैं, लेकिन south china sea के जो कि पार्ट में पड़ते हैं। इसके बाद कुछ आइलैंड है, आइलैंड क्या है यहाँ पे, पार्सल आइलैंड है, फिर उसके बाद स्पार्टल आइलैंड है। तो इन पे लेकर के हमेशा क्लेम होते रहता है कि ये किसका पार्ट है, ये उनका पार्ट है या हमारा पार्ट है, इस चीज़ को लेकर के हमेशा जो कि डिस्प्यूट होते रहता है। और इसके बाद अगर हम बात करते हैं इनकी, तो इनकी आप एक चीज़ बात करेंगे कि हाँ, ये जो कि काफ़ी जियोपॉलिटिकल स्ट्रेटेजी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। कैसे, मैं अभी एक्सप्लेन कर रहा हूँ आप लोगों से, ठीक है। यहाँ पे मैं इरेज करूँगा, इरेज करने के बाद जो है कि आपके साथ शेयर करूँगा कि कैसे ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर जो कि स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए। क्यों? क्योंकि जब हम डिस्कस करते हैं तो उससे रिलेटेड जो भी कॉन्टेक्स्ट है वो सारे बात करें। ये देखिए एरिया जो है south china sea है, ठीक है, south china sea है। अब देखिए हमने कहा था नॉर्थ सी रूट के बारे में डिस्कस किया था, यहाँ से ये इस हिसाब से ऐसे आता है, फिर यहाँ से ऐसे जाता है। तो साउथ जो कि नॉर्थ सी रूट के बारे में हमने डिस्कस किया था। अब यहाँ से ये आता है, यहाँ से अगर आता है तो south china sea जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो कि सी रूट से। ऐसा कहा भी जाता है कि अप्रॉक्सीमेटली आपका 18% के आसपास जो है कि वर्ल्ड का जो ट्रेड होता है इसी के रूट से होता है। और ये भी अनुमान लगाया जाता है जो भी इसकी नेबर कंट्री है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब जो भी नेबर कंट्री हैं इनकी, फिलीपींस या चाइना या फिर जो बोल सकते वियतनाम है, इनका ये कहना है कि ये ऑयल या फिर बोल सकते हो नेचुरल, एक सेकेंड, नेचुरल नेचुरल रिसोर्स रिसोर्स रिजर्व है यहाँ पे अच्छे खासे। और geopolitical strategy, geopolitical political strategy जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमने अभी डिस्कस किया। यूपीएससी मेंस में भी सवाल पूछा था 16 17 में शायद, आई मतलब कम्प्लीटली मतलब एग्जैक्ट ईयर नहीं पता है कि किस साल पूछा हुआ था, बट इतना ज़रूर मैं कहूँगा कि नहीं, जो कि पूछा गया है मेंस में importance of the South China Sea, ठीक है। तो किस लिए इंपॉर्टेंट है, कैसे है, क्या है इनमें डिस्प्यूट, ये भी हमने बात कर लिया, राइट। तो ये हमारा मैपिंग की क्लास थी। आई होप कि आप इसको जरूर जो कि रिकॉग्नाइज किए होंगे। और इसी के साथ मैं अपने क्लास को बंद करता हूँ। तब तक के लिए thank you, thank you very much discussion. जय हिंद, जय भारत।